एलो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं परसो राखी है तो पैनीर के ओर्डर साय वे थे तो हम वही बनाने लगे तो सोच आपके साथ भी शियर करें तो सबसे पहले दूद गरम करने के लिए मैंने रख दिया है पतीले में दस लिटर दूद रखाया गरम करने के लिए तेज आच में ढखके तो जैसे ही दूद में उभाला आ जाए गरम हो जाए तो इसमें छे चोटे जमच सैक्रिक एसिट के मिलाया है जिसे निबू का सद भ एक श filling हो फट जाता है देखिए बिलकुल हमकि हांथ से आच्छिक डाले के बाद इसको हिलाना है चान इसके नीचे तली पर ना लगते हुए उपर हलके हाथ से हिलाना है ताकि इसको अच्छ writes on तो इसको दोप तक हिलाना है जब तक कि पानी उपर ना आ जाय और पनी नीची अच्छे से न बट जाय तो इसको हिलाएंगे अच्छे से और देखिए दूद में से पनीर अलग हो रहा फटके और यह जो पानी है यह उपर आ रहा हैं तो यह अच्छी तरह से अब दूद मदद से इसको चानेंगे यह देखिए कितना अच्छा पनीर बनके रेडी हुआ है कितने अच्छे से दूधफटा के तो बस इसको बांद के इसको ऐसे फोल्ड करके इसको किसी प्लेट से इसको अच्छे से टाइट से पहले बांद देना है पिर इसको अच्छे से कवर करके group कवर कि एक प्लेट एक निक देदार रखो से घंग एक प्लेट प्लेट के जी टॉपर दिये लेखेंday रखो जिरें प्तर लिए यह की लेखर हुई में यह व्यां सट zij देखिए ख oui हमीरा को में निकल देएट एक प्थर अट और यह देखिये कितना अच्छा पनीर बनके रेडी हुआ है अच्छा पनीर बनके रेडी हो गया है दोस्तों अब इसको पानी में चोटी चोटी टुकड़े काट के इसके पीस कर देंगे चार पांस पीस कर देंगे इसके वा इसको पानी में डालके रख देंगे जिससे यह काफी टायम तक फ्रेश रहता है